नमस्ते दोस्तों रुपेश की रस्वे में आप सभी का है स्वागत आज एक टमाटर की चटनी की रेसिपिस बहुत है रहे हैं जो बहुत ही मज़िदार चट्पटी इतनी आगर दो रोटी खाते होंगे तो ती रोटी आप जरूर खाओगे इस चटनी के साथ चटनी बनाने क तो यहां पर हमने आदक लो टमाटर लिये हैं और यह टमाटर को हमने पींच में से इस तरीके से कट लगा लेना है देखिए दो भाग में हमने टमाटर को काट के रख लेना है और यह टमाटर पके हुए होने चाहिए कच्चे टमाटर नहीं होने चाहिए तो यहां पर हम तो यहां पर सभी टमाटो को कट करके रख लिया है, अब लिया है हमने एक तबा मौहे का तबा है और यह मोटे तले वाला होना चाहिए तबा तो यहां पर हम डाल देंगे 20 चमश सरसों का तेल तो टेल डालने के बाद इसको 4 तरफ इस तरीकी से हम तबेफे फिला लेते हैं कि यहां पर मैं इसको इस तरीके से रख देधी हूं सब ही टमाटर को रख देती हूं हर तो यहां पर जो हमने पहले इसको टमाटर को एक साइड सेह यहाँ अ हमारे जो टमाटर है वो पक जाएंगे तो इसकी साइड चेंज कर देनी है हमने तो यहां हमारे जो टमाटर है वो काफी अच्छे से एक साइड से पक चुके है तो आप इसको हम क्या करते हैं इसकी साइड चेंज कर देते हैं तो यह देखिए इस तरीके से आपने टमाटर को तो बहूंती टेस्टी चट्नी सब्सासी है। यहां पर आक से पकातेगे और दुसी साइट गाला से अपना र स्टम कम लगें अब गरें को ठैते ओंप भूर सुष्य कंट मतार garment we 10 से 12 लस्तां की कलिया लिए हमने और इनको हलक आसा तेल में हमने रोश्ट करने आए चल्लेख कज़िए इसे ने पिंसे और मचे ज़ो जो चमाटर का जो जर फेंड़ान यरिंग चल्बाइए पकने के बाढ़ टमाटर बहुत असानी से चलका उतर जाता है इस तरीके से सभी चलके को उतार लेना है अब आप एक काम करना है यहां पर जो है ना टमाटर को अच्छे से मेश कर लेना चाहे तो आप इसको इस तरीके से फोक से कर सकते हो मुझे फोक से ठीक नहीं लगा मैं इसको हाथों से मैश करूंगे इसको मिक्सी में नहीं पीछना है इसको जो हलका सा मोटा मोटा चटनी को रखना है बारीक नहीं पीछनी है तो हमने इसको देखिए जो हमने लशन इसमें डाले थे न वह काफी अच्छे से यह देखिए ऐसे आलू की तरह न वो मैश हो जाते हैं तो यहां पर हम टमाटर के साथ लशन को भी इस तरीके से पोड़ लेते हैं और यह हमारी जो चटनी है बनके तयार हो चुकी है तो यहां पर यह देखिए अब इसमें हम डालेंगे एक प्याज भारिक कटी हुई हम इसमें डालेंगे काला नमक थोड़ा से काला नमक और थोड़ा से इसमें वाइट वाला नमक डालेंगे तो यहां हम थोड़ा से वाइट वाला नमक डाल देते हैं अब यहां पर डालेंगे हल कीसी लाल मिर्ची हल कीसी और एक नीबू का रज इसमें डालेंगे हम हरा धनिया इसको कर लेते हैं मिक्स तो मिक्स करने के बाद चटनी बनके हो चुकी है तयार बहुत ही स्वादिश चटनी बनती है ये मैंने फर्स्ट पहली बार ट्राइ की थी और मुझे बहुत इसका रजल्ट अच्छा है था मतलब ये जो चटनी है एक ही दिन में फिनिश होगी थी रखने की जरूरत नहीं पड़ती इसको तो आप इसको रोटी के साथ पराटे के साथ किसी के भी साथ खाईएगा बहुत ही टेस्टी चटनी है जट पट से चटनी बना के आप जरूर खाईएगा और कमेंट करके जरूर बताईएगा